तो आज मैं आपको इस वीडियो में के सभी बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी और इसे कैसे यूज करना है इन सब चीजों के बारे में मैं आपको जानकरिया दोंगी और अभी तक जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जल से जल सब्सक्राइब कर ले ताकि न्यू नू नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके आईए शुरू करते आज का वीडियो जो है कैस्टर ओयल की मैं अगर पैकिंग की बात कर लूँ तो सबसे पहले यह रेड कलर की पैकिंग में यह बनाई गई है यह डाबर कमपनी दुआरा निर्मित है केस्टर ओयल और यह एक बहुत अच्छी ओयल है तेल है जो की मल्टी परपस है याने की इसका एक ही परपस नहीं होता है इसके कई सारे बैनेफिट उसके करने के बहुत स कि पैकिंग है और यह बहुत प्यूर एकदम आयुर्वेदिक तेल है यह बहुत अच्छी तेल बनाई गई है तो आये देख लेते हैं इसके benefits क्या है सबसे पहले तो लोग इससे पहला benefit जो है बहुत लोगों का दाड़ी जो है वह पतला होता है बियर्ड तो वह जो है पतला होता है तो यूज करते हैं इसे उसे ग्रो कराने के लिए उसकी डेंसिटी बढ़ाने के लिए इसमें तो यह उप्योगी है ही और यह बालों के लिए भी बहुत अच्छी है अगर आपके बाल बहुत तूटते जढते हैं या पतले हो गया है तो कैसर आयल को अपने बालों में मसाज करेंगे अपने डारी में भी लगाएंगे तो इसकी डेंसिटी बढ़ जाएंगी आपके बाल घने हो जाएंगे ग्मीदत है वह थोड़ी सी घंडी हो जाएगी इससे क्या होता है कि आपके growth का rate बढ़ जाता है और आपके बालों का तूटना जढ़ना भी कम हो जाता है और दारी में भी अगर कमी है तो growth सही से हो जाता है दूसरी जो चीज है वो कभी-कभी हमारे घर में ही आप है या बाहर में कहीं है जहरीली कुछ भी insects जो है आपके आखों में चली जाती है या तो कुछ और पार्टिकल भी चला जाता है और आखों में बहुत ज़लन होने लगती है और हम क्या करते हैं अपने अंगुलियों से उसे मसलने लगते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें अगर आपके पास कैस्टर ओयल है आप दो बूंद कैस्टर ओयल की लें और एक ड्रॉपर की सहता से अपने आँखों में डाल लें इससे क्या होगा कि थोड़ी देर के लिए आपके आँखों से पानी आएगा लेकिन वह कच्रा अब देखेंगे कि तुरंद बाहर निकल गया और बहुत जल्द आपको जो है वह राहत हो जाएगी रिलीफ हो जाएगी और आपके आँखों को भी कोई नुकसान नहीं होगी क्योंकि यह 100% नैचरल है तीसरी जो चीज़े वह बहुत सारे वोमेंस में कई बार क्या होता है कि उनके ब्रेस्ट में जो है गांट पढ़ जाती है गांट हो जाती है तो अगर सही टाइम पर ट्रीट्मेंट ना कराया जाए तो कैंसर भी फॉर्म कर जाता है तो जैसे ही आपको लगे कि थोड़ी सी गांट हो गई है आप तुरंद कैस्टर ओयल का इस्तमाल करना शुरू कर दे और अपने गांट वाले एरिया में जो है वो कैस्टर ओयल से मसाज शुरू कर दे और रेगिलरली जब आप मसाज करने लगेंगे तो कुछी दिनों में आप देखेंगे कि धीरे-धीरे वो गांट जो है डीली पढ़ रही है और छोटी हो जा रही है धीरे- बहुत लोगों की एरिया फटती है ठंड में तो फटती है बहुत लोगों की गर्मी में भी बहुत एरिया फटती है तो जिनको बहुत ज्यादा प्राब्लम में एरियों की फटने की तो इसे अगर वो रात में सोते समय लगा कर सोए तो यह बहुत एफेक्टिव है बहुत दिनों में आप देख पाएंगे 7-10 दिसके अंदर कि आपकी एरिया बिल्कुल जो है वह सौफ्ट हो गई है पांचवी जो इसकी बेनिफिट है वह है आँखों के नीचे बहुत लोगों को जो है यह शिकायत होती है कि मेरे आँखों के नीचे काले गेरे हैं इसमें मैं क्या लगाओं वैसे तो मार्केट में बहुत सारे ब्यूटी प्रोड़क्ट्स है जो की केमिकल यूक्त है लेकिन अगर आप उसे ठीक करना चाहते हैं तो आप उस अपने का आँखों के एरिये में काले घेरे जहां आपके तेल को दो बार एक बार सुबह और एक बार रात को सोत समय अगर आप लगाते हैं तो दीरे दीरे आपके आँखों के काले घेरे जो है वो धिरे दीरे दीरे गायब हो जाएंगे इससे और नेस्ट्रल होंगे आपके स्कीन को कोई एफेक्ट नहीं करेगा ऐसा क्यों होता है मैंने पहले भी आपको बताया क्योंकि उस एरिया के ब हमेशा जिनको पेट में दर्द रहता है मीठी łatकी दर्द हमेशा होती है खाते तब भी नहीं के थे अब हैं İyi Ohh Di अब कए है यह तो इसे कए हैं अगर पेट दर्ड केलिए लेना चाहते हैं तो मैं बताती हूँ कि इसे कैसे लेना है आप अगर पेट दर्द के लिए से इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक ग्लास पानी में दो चमबंच कैस्टर आइल को डाले और आधे नीमू कररस उसमें निचोड दे और सुबह सुबह खाली पेट में इसे आप पी ले इसका सेवन कर ले फिर आप देखेंगे कुछ दिनों बाद ही दस दिनों के अंदर आपको मैसूस होगा जो आपका बरसों से हमेशा पेट में दर्द रहता था वो बिलकुल दिरे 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 गायब हो जा रहा है और आप बहुत अच्छा फील करेंगे और यह जो है कंस्टिपिकेशन यानि की कब्स में भी बहुत इफेक्टिव में अगर किसी को कब्स रहती है या कंस्टिपिकेशन की सिकायत है तो भी वो इस देल का इस्तमाल कर सकते हैं उन्हें कैसे इस्तमाल करना है अगर वो 14 यर्स के नीचे के हैं यानि कि अगर 14 साल से नीचे के बच्चे हैं तो वो 1 टेबल स्पून इस कैस्टर ओयल को एक ग्लास एक कप मिल्क के साथ दूद के साथ लेंगे रात में और सो जाएंगे और अगर वो 14 साल से अबव के कोई परसन लेते हैं तो वो जो है दो टेबल स्पून कैस्टर ओयल को दूद के साथ रात में सोते समय लेंगे तो उनकी कब्जियत जो है बिलकुल ठीक हो जाएगी और हा मुनको का बीज जो है वो आप निकाल दे और पंदरा से बीस मुनको को आप मिल्क के साथ दूद के साथ उबाल ले उबालने के बाद एक से दो चम्मच उसमें कैस्टर ओयल डाल दे और आप उसे सेवन कर ले रात में सोने से पहले फिर आप देखेंगे कि हंड्रेट परसंट और शदी यह है कि आपकी पेट बिल्कुल साफ हो जाएगी और आपकी कंस्रिफिकेशन हंडेट परसंट ही को जाएगी इससे बेस्ट मेडिसीन कुछ भी नहीं हो सकती तो आप इसे एक बार यूज करके जरूर देखें यह कैस्टर ओयल जो है आपके डाइजेशन को भी ठ कर देती है इसे भी अगर हम खाना पचाने के लिए उस करना चाहते हैं तो रात को दूद में सोते समय एक से एक या दो चम्मच इसमें डाल कर आप पिए और रात को सो जाए और फ्रेंड्स अगर एपेंडिक्स के दर्द से भी आपको राहत चाहिए बहुतों को एपेंडि के दर्द में भी एलाबकारी है इसे अप एपेंडिक्स के दर्द के लिए इस्तमाल कर सकते हैं और जो है साइटिका में भी है बहुत उपयोगी है अजिक साइटीका है गाट का डर्द है घुट्cium का दर्द है पैर का दर्द है अगर उस जगह पे आप थोड़ी सी केस् isso र सब्बार करेंगे तो यह बहुत अच्छी रजल्ट आपको देगी बहुत इफेक्टिव रेजल्ट होगी और आपका दर्द जो है वह धीरे-धीरे-धीरे-धीरे गायब हो जाएगा बहुत अच्छी इसकी रेस्पॉंस है आपके साइटिका में दर्द में हर चीज में और अ area पे लगाएंगे तो आपको तुरंट रहत मिलेगी ठंडक मिलेगी और जलन से भी आपको मुक्ती होगी और सूजन भी कम हो जाएगी तो आपने देखा कि इसके कितने सारे purpose है एक चोटी सी campus रोल के हजारो परपकर स whether और और आपको कुछ पर कर लेते हैं इसके rate के बारे में इसकी price क्या है तो आप देख सकते हैं ये जो है 100 ml की castor oil है डाबर company की और इसकी rate जो है वो 108 रुपीज है 108 रुपे की ये तेल है और ये 100 ml की है तो बहुत कम दाम में बहुत उपयोगी चीज आपको मिल रही है बहुत उपयोगी तेल है ये हर घर में इसे रखना चाहिए क्योंकि आपने देखा इसके कई परपस है एक परपस नहीं इसके बहुत सारे परपस है और जो है ये छोटी वाली जो है इसकी price जो है वो 62 रुपीज की है तो आप छोटी बड़ी ये 50 ml की है आप देख सकते हैं ये जो है 50 ml की है और 62 रुपीज की print rate है तो आप छोटी बड़ी कोई भी ले सकते हैं ये हमारे लक्ष्मिया एरवेद में भी उपलब्द है आप आके वहां से भी ले सकते हैं और भी कहीं से ले सकते हैं लेकिन आप इसको use करें और देखें कि बहुत अच्छी result आपको मिलेगी और बहुत अच्छा मैसुस करेंगे होट मेरा आजका वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे like का subscribe करना ना भूले अभी तक जिन लोगों ने subscribe नहीं किया है वे फ्रेंड जल्दी-जल्दी subscribe कर ले आगी भी मैं बहुत सारी रिविउयों झाल झाल झाल